नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चरणप्रीत, आप देख रहे हैं Automation Training Hindi। आज हम बात करेंगे timer के बारे में और ये free PLC programming course का चौथा वीडियो है। अगर इससे पहले आपने बेसिक वीडियो नहीं देखे हैं तो तीन पार्ट्स ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, आप वो जाके तीन पार्ट्स पहले देख सकते हैं। ये इसका चौथा पार्ट है और इसमें आज हम timer के बारे में समझाएंगे कि timer क्या होता है PLC के अंदर, कितने टाइप के होते हैं, कैसे इसकी डिफरेंट PLC के अंदर एड्रेसिंग की जाती है और क्या-क्या चीज़ें timer के मामले में हमें PLC के अंदर देखने को मिलती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं timer. तो timer जैसे आपको पता है ये बिल्कुल बेसिक एलिमेंट होता है। इसका काम क्या होता है? To create time delay. ये क्या करता है? टाइम डिले को क्रिएट करता है इनपुट और आउटपुट के बीच में। क्या है, अगर इसकी मैं बात करूं, it is a device, ये एक डिवाइस है जो क्या करता है, it is a device use for use for creating time delay, creating time delay between input and output. बस अगर कोई पूछे timer क्या है, ये डेफिनेशन आपको बता देनी है, creating time delay between input and output. तो ये बिल्कुल timer की एक सिंपल डेफिनेशन है। क्या है, it is an it is a device, ये एक डिवाइस है जो क्या करता है, टाइम डिले क्रिएट करता है इनपुट और आउटपुट के बीच में। फॉर एग्जांपल मेरे को क्या करना है, मेरे पास एक ए इनपुट आया, एक ए इनपुट आया और मेरे को इस ए इनपुट के 10 सेकंड के बाद, इस ए इनपुट के 10 सेकंड के बाद एक ये बी टास्क परफॉर्म करवाना है। क्या करवाना है? बी टास्क परफॉर्म करवाना है। किसके बाद? एक ए इनपुट आया, कोई भी इनपुट है ए, और मैं चाहता हूं कि उसके 10 सेकंड के बाद मेरा कुछ काम हो जाए, बी वो मेरा काम है। तो मैं ये 10 सेकंड का टाइम डिले किससे क्रिएट करूंगा? timer की हेल्प से क्रिएट करूंगा PLC के अंदर। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा क्या होता है। ये timer नाम से ही पता चल रहा है क्या करता है, टाइम डिले क्रिएट करता है बिटवीन इनपुट एंड आउटपुट, या आउटपुट टू आउटपुट भी क्रिएट कर सकता है, इनपुट टू इनपुट भी क्रिएट कर सकता है। इसका बेसिक काम क्या होता है, टाइम डिले क्रिएट करना। तो ये होते हैं हमारा timer PLC के अंदर। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक, ए, एक कोई एक प्रेस मशीन है, मेरे पास एक प्रेस मशीन है, उसका ये सिलेंडर है, ये प्रेस मशीन का एक सिलेंडर है। तो ये इसका एक ए पुश बटन है, इनपुट है ये, ये एक पे पुश बटन है। ये सिलेंडर, ये सिलेंडर तब डाउन आना चाहिए जब मैं इस बटन को दबाऊं, बट इस बटन के 10 सेकंड के बाद, इस बटन के 10 सेकंड के बाद कि मैंने ए बटन को प्रेस किया और 10 सेकंड के बाद ये सिलेंडर मेरा डाउन आ जाए। जब मैं ए पुश बटन को प्रेस करूं तो 10 सेकंड के बाद मेरा ये सिलेंडर क्या आए, डाउन आए। तो यहाँ पे ये जो 10 सेकंड का डिले है ये किसके सहायता से क्रिएट किया जाएगा, timer की सहायता से क्रिएट किया जाएगा। हमारे मशीन के प्रोग्राम में, प्रोग्राम के अंदर लोड्स ऑफ timer हम यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें थोड़ा थोड़ा डिले डिले कहीं ना कहीं पे एक प्रोसेस से अगली प्रोसेस के अंदर चाहिए होता है। तो timer का बेसिक काम क्या होता है, डिले क्रिएट करना इनपुट और आउटपुट के बीच में। तो अब जान लेते हैं कि timer को लगाएंगे कैसे PLC के अंदर और कितने टाइप के होते हैं timer. I hope आपको timer समझ में आ गया होगा, इतना कुछ लंबी चौड़ी कहानी है नहीं है, सिर्फ सिंपल सा एक डिवाइस है जो टाइम डिले क्रिएट करता है। मेरे को एक इनपुट या आउटपुट के बाद कुछ डिले चाहिए तो मैं timer का इस्तेमाल करूँगा। तो इसकी सबसे पहले बात करते हैं एड्रेसिंग की, कि मेरी जो PLC है उसके अंदर इसको लगाया कैसे जाता है, इसको एड्रेस कैसे किया जाएगा प्रोग्राम के अंदर। तो मैं यहाँ पे दो PLC का बता रहा हूँ, एक मैं बता रहा हूँ मित्सुबिशी का और दूसरा मैं बता रहा हूँ डेल्टा का। तो यहाँ पे दो PLC हो जाएंगी क्योंकि इन दोनों का ऑलमोस्ट सेम ही रहता है प्रोग्रामिंग का, तो यहाँ पे हम दोनों को कर सकते हैं। मित्सुबिशी के लिए सॉफ्टवेयर चाहिए आपको जी एक्स वर्क्स या जी एक्स डेवलपर, और इसके लिए डब्ल्यू पी एल या I S P soft, जो भी हमारा, अ, सॉफ्टवेयर इस्तेमाल में आपके पर्टिकुलर मॉडल के लिए वो आपको चाहिएगा। तो मित्सुबिशी के अंदर अगर मेरे को timer लगाना है तो मैं टाइप करूँगा अपने लैपटॉप या जो मेरा कंप्यूटर है उससे मैं टाइप करूँगा ओ यू टी। क्या टाइप करूँगा? ओ यू टी। आपको G X developer G X works open है, आपको सीधा ओ यू टी लिखना है, अपने आप इंस्ट्रक्शन विंडो पॉपअप हो जाएगा। कोई अलग से इंस्ट्रक्शन विंडो पहले कुछ खोलने की जरूरत नहीं है। न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर रखा है जी एक्स वर्क्स या जी एक्स डेवलपर में। सेम डब्ल्यू पी एल के अंदर भी आपको न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करके रखना है। आपने जी एक्स वर्क्स में न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर लिया और डब्ल्यू पी एल सॉफ्ट के अंदर भी आपने न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर लिया। उसके बाद आपको टाइप करना है मित्सुबिशी के लिए ओ यू टी, उसके बाद आपको एक स्पेस देना है, उसके बाद आपको टी वन या टी टू जो भी आपका नंबर है timer का वो आपको डालना है। उसके बाद आपको के टेन या हंड्रेड जो भी आपको डालना है टाइम डिले। अभी मैं आपको बता दूंगा कि ये किसका क्या मतलब रहता है। देखिए यहाँ पे ओ यू टी है, इसका मतलब है कि आप कोयल लगा रहे हो। इसका क्या मतलब है? आप कोयल लगा रहे हो timer की। O U two, O U two का क्या मतलब है? आप timer की कोयल यूज़ कर रहे हो। टी वन या टी टू ये क्या है? ये आपका timer का नंबर है। ये क्या है आपका timer नंबर, कि कितने नंबर आप timer यूज़ कर रहे हो। क्योंकि PLC के अंदर नंबर ऑफ timer होते हैं। जैसे अगर बेसिक मॉडल की बात करें मित्सुबिशी की एफ एक्स की, तो इसके अंदर हमें मिल जाते हैं थ्री तीन सौ चार सौ के आसपास timer मिल जाते हैं, तीन सौ से साढ़े तीन सौ थ्री फिफ्टी के बीच में timer मिल जाते हैं। और आगे जो बड़े मॉडल आते हैं क्यू सीरीज़ का जो है उसके अंदर हमें हज़ारों timer मिल जाते हैं। तो ये model to model timer vary करते रहते हैं, किसी मॉडल के अंदर कम फिर ज़्यादा ज़्यादा। जैसे जैसे PLC का लेवल बढ़ता जाता है, बेसिक से एडवांस PLC की तरफ हम बढ़ते चले जाते हैं, तो हमारे नंबर ऑफ timer भी उसके अंदर हमें ज़्यादा मिलते चले जाते हैं। तो ये कैसे पता चलता है कि PLC के अंदर कितने timer है, कैसे क्या है, वो हमें मैनुअल को रेफर करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको बाद में बता दूंगा। पहले हमें इसको समझते हैं कि ये O U T space T one space K ten जो मैंने लिखा है इसका क्या मतलब है। ओ यू टी के अंदर जो ये आउट है ये है कोयल। ये क्या बता रहा है PLC को कि यहाँ पे क्या लगाना है, आपको timer का कोयल लगाना है। ये टी वन, ये, ये जो टी वन या टी टू ये क्या है, timer नंबर है। यहाँ पे वन से लेके अगर आपकी PLC के अंदर मान लीजिए थ्री फिफ्टी है तो मैं वन से लेके थ्री फिफ्टी के बीच में कोई भी नंबर यूज़ कर सकता हूँ। अगर वन थाउजेंड timer है PLC के अंदर तो वन से लेके वन थाउजेंड के बीच में कोई भी नंबर का timer मैं यूज़ कर सकता हूँ।
उसके बाद जो ये के टेन ये बता रहा है, ये बताएगा हमें टाइम डिले कि टाइम डिले कितना रहेगा, दस सेकेंड, बीस सेकेंड, एक घंटा, दो घंटा, ये क्या बताएगा, टाइम डिले कितना सेकेंड रहेगा, मिनट रहेगा, घंटे रहेगा, वो यहाँ से हमारा सेट होगा। तो ये इस इंस्ट्रक्शन का मतलब रहता है। आउट का मतलब है कोयल को लगा रहा हूँ, टी वन या टी टू का मतलब है कि timer का नंबर बता रहा हूँ, के का मतलब है कि कितना टाइम डिले देना है वो बता रहा हूँ। भाई PLC को तो अपने आप कुछ पता नहीं, हमें सब कुछ बताना पड़ेगा ना कि फलाना नंबर timer यूज़ कर रहा हूँ, इतनी देर के लिए डिले लगा रहा हूँ। प्रोग्रामिंग तो हमें खुद करनी है ना, तो इसलिए सारी चीज़ें हमें बतानी पड़ती हैं। तो अगर हमें डेल्टा के अंदर ये सेम काम करना है तो डेल्टा के अंदर मैं करूँगा टी एम आर। डेल्टा के अंदर क्या टाइप करूँगा, टी एम आर और स्पेस टी वन या टी टू जो भी मेरा नंबर है timer का, उसके बाद स्पेस के टेन हंड्रेड थाउजेंड जितना भी टाइम डिले मेरे को चाहिए वो मैं यहाँ पे डाल दूंगा। यहाँ पे सेम है, टी एम आर क्या बता रहा है, कोयल बता रहा है, ठीक है। टी वन या टी टू क्या बता रहा है, timer का नंबर बता रहा है, ठीक है जी। और ये के टेन क्या बता रहा है, टाइम डिले बता रहा है। तो अगर मित्सुबिशी में लगाना है तो क्या टाइप करूंगा, O U T space T one space K ten या के हंड्रेड जो भी है। डेल्टा के अंदर लगाना है तो क्या टाइप करूंगा, T M R space T one T two जो भी नंबर यूज़ करना चाहते हो और स्पेस के जितना टाइम डिले देना चाहते हो। तो इस तरीके से हमारी एड्रेसिंग रहती है। अब अगला एक और जो कन्फ्यूज़न रहता है बहुत सारा बंदों के दिमाग में कि जी पता कैसे चलेगा किस PLC के अंदर कितने timer हैं। जैसे अभी आपने बताया कि इसमें 350 से तीन तीन सौ से साढ़े तीन सौ मिलेंगे, क्या उस सीरीज़ के अंदर एक हज़ार मिलेंगे, ये आपको पता चलेगा मैनुअल से। ये कहाँ से पता चलेगा आपको, PLC के मैनुअल से। आपको PLC के मैनुअल से पता चलेगा। जब आप नया PLC purchase करोगे तो उसके साथ मैनुअल भी आता है, उसकी एक बुकलेट आती है छोटी, और अगर आपके पास वो नहीं है तो आप गूगल पे सर्च सिंपल डाल के और सर्च में उसका मॉडल डाल दीजिए तो आपके पास मैनुअल आ जाएगा। उस मैनुअल में एक पेज होगा जहां पे उसने सारे डिवाइसेस बता रखे होंगे, तो वहां पे वो timer के उसमें लिख के रखेगा कि इस PLC के अंदर जीरो से 350 timer हैं हंड्रेड एम एस के, हैं हंड्रेड एम एस के, ठीक है जी। 350 से 355 timer हैं हमारे पास टेन एम एस के, ठीक है जी। 355 से 357 तक timer है वन एम एस के। ये कोई भी जो हमारी एक PLC का मैंने ले लिया, बेसिकली एफ एक्स की PLC के अंदर ये अप्रोक्सीमेट यही रहता है। तो आपको मैनुअल उसका डाउनलोड करना है। मैनुअल के अंदर आपको timer वाला जो सेक्शन है ऐसे डिटेल मिलेगी। इस मैनुअल के पेज पर आपको सारी डिटेल मिलेगी, कितने काउंटर आपके अंदर इस आप PLC के अंदर मिलेंगे आपको, आप कितना बड़ा प्रोग्राम बना सकते हो, स्टेप वहाँ पे लिखे गए होंगे कि इसकी मेमोरी कैपेसिटी कितनी है। स्टेप से आपको ये पता चल जाएगा कि इतना बड़ा प्रोग्राम हम PLC के अंदर बना सकते हैं। PLC की मेमोरी कितनी है वो डिटेल आपको वहाँ से मिल जाएगी। इनपुट आउटपुट आप कितने एक्सटेंड कर सकते हो वो सारी डिटेल आपको यहाँ से मिलेगी। ये कोई याद रखने वाली चीज़ नहीं होती कि हमें याद है। अगर बंदा फ्रिक्वेंटली एक ही मॉडल पे काम कर रहा है तो याद हो जाती है काम करते करते, बट अगर डिफरेंट डिफरेंट मॉडल हैं, इतने सारे मॉडल हैं जिसके डिटेल चाहिए, मैनुअल डालो और मैनुअल से आपको मिल जाएगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है, आपको नहीं मिल रही, तो स्क्रीन पे नंबर दिया गया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप मेरे से हेल्प ले सकते हो, आपको हेल्प कर दिया जाएगा इस मामले में। तो इस तरीके से हमें पता चल जाएगा कि कितने डिवाइसेस इस PLC के अंदर हैं, इसकी क्या कैपेसिटी है।
अब यहाँ पे एक चीज़ और निकल के आ गई, hundred M S, ten M S और वन एम एस, ऐसे लिखा रहता है मैनुअल के अंदर। जब आप मैनुअल खोल के देखोगे, मान लीजिए आप एफ एक्स थ्री जी या एफ एक्स थ्री यू का कोई भी मैनुअल खोल के देखिए, F X three G forty eight M R का मैनुअल डाउनलोड कीजिए आप और उसमें देखिए तो आपको ये इस तरीके से मिलेगा। तो इसका क्या मतलब है, अब इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि कितने टाइप के timer होते हैं PLC के। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे एड्रेसिंग करते हैं और क्या रहता है। अब ये hundred M S, one M S, ten M S जो लिखा रहता है ये क्या होता है, इसके बारे में डिस्कस करते हैं timer टाइप्स। देखिए PLC के अंदर क्लासिफिकेशन आज पूरा करेंगे हम timer का कि कैसे कैसे timer को क्लासीफाई किया जा सकता है। तो सबसे पहले तो हम क्लासीफाई करते हैं timer को अकॉर्डिंग टू कि जो उनका वर्किंग है, कि अकॉर्डिंग टू वर्किंग कि वो किस तरीके से काम करते हैं उसके अकॉर्डिंग उनको क्लासीफाई करते हैं, अकॉर्डिंग टू वर्किंग कि उनका काम करने का तरीका क्या है। वैसे तो इसके अंदर जो हमारे timer रहते हैं वो बेसिकली दो क्लास के अंदर आ जाते हैं। एक रहता है हमारा ऑन डिले और दूसरा रहता है हमारा ऑफ डिले। एक रहता है हमारा ऑन डिले और दूसरा रहता है हमारा off delay. On delay timer के अंदर क्या होता है हमारा, ये ऑन डिले और ऑफ डिले है दोनों ही timer, काम वही करेंगे दोनों कि टाइम डिले को क्रिएट करेंगे। बस टाइम डिले क्रिएट करने का जो इनका तरीका है, जो इनकी वर्किंग है, काम करने का तरीका है, वो डिफरेंस है। इसमें कंफ्यूज नहीं हो जाना कि क्या हो गया जी ऑन डिले ऑफ डिले क्या आ गया, कुछ नहीं है, दोनों timer हैं, दो टाइप के हैं। जैसे मैं आपको जनरल सा एग्जांपल बताता हूँ, हम ह्यूमंस हैं, ठीक है, ह्यूमंस में आके दो टाइप हैं, एक वुमेन है और एक मैन है। है तो दोनों ह्यूमन ही ना, अब है ह्यूमन, मैन और वुमेन, आगे दो क्लास होगी, काम दोनों सेम ही करते हैं, दोनों की फंक्शनिंग सेम ही है। तो इसी तरीके से क्या है, timer है, timer की वर्किंग के अकॉर्डिंग क्लासीफाई किया गया है, एक ऑन डिले और एक ऑफ डिले है, दोनों timer ही। तो ऑन डिले के अंदर क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको ऑन डिले बताता हूँ, फिर मैं उसको आपको ऑफ डिले बताऊंगा। ये जो सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, ये आप बैठ के मत देखा कीजिए वीडियो, आप वीडियो को चलाया कीजिए और इसका सारे के नोट्स बनाया कीजिए अपने हाथ से ना, तो आप जल्दी सीखेंगे इस, इससे, क्योंकि एक बैठ के देख लेना कुछ चीज़ें याद रहती हैं, कुछ चीज़ें नहीं याद रहती, पता नहीं चल पाता। अगर आप लेक्चर को देखते हुए वीडियो को पॉज करके और पूरे प्रॉपर नोट्स बनाएंगे अपने हाथ से अपनी डायरी के अंदर, तो आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा। ऑन डिले timer के अंदर क्या होता है, देखिए ऑन डिले होता है timer, जो कॉन्टैक्ट है ऑन डिले के जो कॉन्टैक्ट हैं वो कब चेंज होंगे, मतलब एनओ और एनसी। मैं यहाँ पे किसकी बात कर रहा हूँ कॉन्टैक्ट में, एनओ और एनसी की। ऑन डिले timer के अंदर क्या होगा, contact, contact change after time delay, contact change होंगे आफ्टर टाइम डिले। यहाँ कॉन्टैक्ट किसको बोल रहा हूँ, एनओ और एनसी को। कॉन्टैक्ट किसको बोल रहा हूँ, timer के एनओ और एनसी को। कॉन्टैक्ट क्या है, timer के एनओ और एनसी, मतलब एनओ और एनसी ये कब चेंज होंगे? timer का काम ये होता है ना टाइम डिले क्रिएट करना। टाइम डिले कैसे डिले करता है? एनओ और एनसी से। मैंने एक timer लगा दिया, उसका टाइम डिले दे दिया मैंने 10 सेकंड। 10 सेकंड जैसे ही पूरा होगा 10 सेकंड के बाद क्या होगा? timer का एनओ क्या बन जाएगा? एनसी और एनसी क्या बन जाएगा? एनओ एनओ किसमें चेंज हो जाएगा? एनसी में और एनसी किसमें चेंज हो जाएगा? एनओ में। इसी तरीके से तो काम करवाते हैं timer से। तो timer के जो कॉन्टैक्ट हैं On Delay Timer के अंदर क्या होंगे? आफ्टर द टाइम डिले क्या होंगे? After the time delay change होंगे। मतलब मान लीजिए मेरे पास एक ये timer है, ठीक है, और यहाँ पे इस पोजीशन पे इसके ये कॉन्टैक्ट है एनओ और एनसी, और यहाँ पे मैंने ये टाइम डिले दिया है 10 सेकंड। ये मैंने क्या दिया है? 10 सेकंड का टाइम डिले दिया है। ये मैंने क्या दिया है? 10 सेकंड का टाइम डिले दिया है। तो जैसे ये timer स्टार्ट होगा, यहाँ से जैसे ये timer स्टार्ट होगा, इस 10 सेकंड का टाइम डिले पूरा होने के बाद, इस 10 सेकंड का टाइम डिले पूरा होने के बाद, after completing the 10 second time delay, 10 second का टाइम डिले पूरा होने के बाद इसके कॉन्टैक्ट क्या हो जाएँगे? चेंज हो जाएँगे। एनसी क्या, एनओ क्या बन जाएगा? एनसी, और एनओ क्या बन जाएगा? एनसी बन जाएगा एनओ, और एनओ बन जाएगा एनसी। On Delay के अंदर क्या होगा? Contact change after the time delay. समझ में आ गया? टाइम डिले, On Delay के अंदर क्या होगा? Contact change after the time delay. अब Off Delay के अंदर क्या होगा? Off Delay के अंदर इसका उल्टा होगा। Off Delay के अंदर क्या होगा? Off Delay, Off Delay के अंदर होता है contact change for the time delay, contact change for the time delay, मतलब जो टाइम डिले है सिर्फ उसके लिए कॉन्टैक्ट चेंज होंगे, जो टाइम डिले है सिर्फ उसके लिए कॉन्टैक्ट चेंज होंगे। On Delay के अंदर क्या होगा? Contact change after time delay. Off Delay के अंदर क्या होगा? Contact change for the time delay. Contact बोल रहा हूं एनओ और एनसी को, कॉन्टैक्ट किसको बोल रहा हूं? एनओ और एनसी को। तो इसके अंदर इसका डायग्राम कैसे बनेगा? ये किसके लिए है? On Delay के लिए। ये मैंने किसके लिए बनाया? On Delay के लिए टाइमिंग डायग्राम बनाया। अब अगर इसका Off Delay का टाइम, Off Delay का देखेंगे तो कैसे बनेगा? Off Delay का बनेगा, ये मेरा यहाँ पे ये रहेगा, यहाँ पे क्या रहेंगे मेरे एनओ और एनसी, और यहाँ पे भी मान लीजिए मैंने 10 सेकंड का टाइम डिले दिया, यहाँ पे मैंने 10 सेकंड का टाइम डिले दिया, तो जैसे ये timer स्टार्ट होगा ये कॉन्टैक्ट क्या हो जाएँगे? चेंज हो जाएँगे। ये बन जाएगा एनसी और ये बन जाएगा एनओ। ये कॉन्टैक्ट क्या हो जाएँगे? चेंज हो जाएँगे। कितनी देर के लिए चेंज रहेंगे? इस 10 सेकंड के लिए चेंज रहेंगे, इस 10 सेकंड के लिए चेंज होंगे। जैसे ये 10 सेकंड पूरे होंगे ये फिर से अपनी नॉर्मल पोजीशन में हो जाएँगे। एनओ क्या बन जाएगा? एनसी, और एन, एनओ, एनसी बन जाएगा एनओ, और एनओ बन जाएगा एनसी, जो अपनी प्रीवियस पोजीशन थी, इनिशियल पोजीशन थी, उसमें आ जाएँगे। तो Off Delay के अंदर क्या होगा? कॉन्टैक्ट चेंज होंगे for the time delay. On Delay के अंदर क्या होगा? कॉन्टैक्ट चेंज होंगे आफ्टर द टाइम डिले। दोनों का डायग्राम मैंने आपको समझाया, I hope आपको समझ में आ गया होगा कि On Delay और Off Delay Timer क्या होता है। On Delay Timer के अंदर कॉन्टैक्ट चेंज होते हैं आफ्टर दी टाइम डिले और ऑफ डिले के अंदर चेंज होते हैं फॉर द टाइम डिले. मैं यहाँ पे एक बार आपको पूरा दोनों का कंपैरिजन दिखा देता हूँ, ऑन डिले और ऑफ डिले। ठीक है, एक डायग्राम मैं फिर से बनाता हूँ अगर वहाँ पे सही से समझ में नहीं आया होगा। ठीक है, ये मेरा है ऑन डिले, तो इसके अंदर जो एनओ और एनसी है यहाँ पे, ये इसकी इनिशियल पोजीशन है। ये क्या है, इनिशियल पोजीशन है। ये टाइम डिले मैंने दिया 10 सेकंड का। ठीक है, जैसे ये टाइम डिले पूरा होगा ये कॉन्टैक्ट क्या हो जाएंगे, यहाँ पे ये कॉन्टैक्ट चेंज होंगे। ये 10 सेकंड का डिले पूरे होने के बाद ये timer काउंट करेगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। जैसे ही दस, 10 सेकंड का टाइम डिले पूरा होगा कॉन्टैक्ट क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। कॉन्टैक्ट क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। ठीक है, कॉन्टैक्ट हो जाएंगे चेंज। और ऑफ डिले के अंदर क्या होगा, इसका उल्टा होगा। ऑफ डिले के अंदर क्या होगा जी, इसका उल्टा होगा। यहाँ पे एन होंगे, यहाँ से एनसी होगा। ये टाइम डिले लिया 10 सेकंड का, और यहाँ पे कॉन्टैक्ट क्या है, जैसे ही timer स्टार्ट होगा, जैसे ही timer की कोयल पे सप्लाई जाएगी, यहाँ पे स्टार्ट होने का मतलब है जैसे ही कोयल एग्जीक्यूट होगी। मान लीजिए मेरे पास ये एक्स जीरो एक इनपुट है और यहाँ पे मैंने ये timer लगा रखा है, ये टी वन timer लगा रखा है के टेन डिले के साथ। तो जैसे ही ये एक्स जीरो हाई हो जाएगा, जैसे ही ये एक्स जीरो हाई हो जाएगा वैसे ये timer स्टार्ट होगा। तो इसके अंदर तो जो ये मेरा ऑन Delay Timer है, ये एक्स जीरो इनपुट है, 10 सेकंड तक रहना चाहिए। ये एक्स जीरो इनपुट कितनी सेकंड तक रहना चाहिए, 10 सेकंड तक हाई रहना चाहिए, तभी इसके कॉन्टैक्ट हैं चेंज होंगे ऑन डिले के अंदर। ऑन डिले के अंदर अगर एक्स जीरो इनपुट 10 सेकंड से पहले कट जाएगा तो कॉन्टैक्ट चेंज नहीं होंगे, कॉन्टैक्ट वही रह जाएंगे जो इनिशियल पोजीशन के अंदर थे। तो कॉन्टैक्ट कब चेंज होंगे, जब ये एक्स जीरो 10 सेकंड तक रहेगा। 10 सेकंड जैसे ही कंप्लीट होंगे कॉन्टैक्ट चेंज हो जाएंगे। ऑफ डिले के अंदर क्या होगा, जैसे ही सप्लाई आएगी वैसे ही कॉन्टैक्ट क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। एनओ क्या बन जाएगा, एनसी, और एनसी क्या बन जाएगा, एनओ। कितनी देर के लिए, सिर्फ 10 सेकंड के लिए। जैसे ही 10 सेकंड पूरे होंगे ये फिर से अपनी पिछली वाली पोजीशन में पहुंच जाएंगे। और अगर ये ऑफ डिले है, ये, ये अब अगर अभी ये ऑफ डिले है सर्किट के बारे में बात करेंगे तो जैसे ये सप्लाई आएगी, अगर ये ऑफ डिले लगा हुआ है timer तो जैसे ही सप्लाई आएगी वैसे ही कॉन्टैक्ट क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। अगर ये ऑन डिले लगा है तो ये 10 सेकंड तक सप्लाई रहेगी, उसके बाद ये कॉन्टैक्ट चेंज होंगे। ऑफ डिले लगा है तो जैसे ही सप्लाई आएगी चेंज हो जाएंगे, कितनी देर के लिए, 10 सेकंड के लिए। अगर बीच में सप्लाई कट गई है, एक्स जीरो बीच में कट गया तो बीच में इसके कॉन्टैक्ट फिर से अपनी प्रीवियस पोजीशन के अंदर आ जाएंगे। तो ये था ऑन डिले और off delay timer. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होता है ऑन डिले और क्या होता है ऑफ डिले। ये था क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू कि वर्किंग उसकी क्या है timer की। अब अकॉर्डिंग टू जो timer है मेमोरी की, जो timer के अंदर मेमोरी दी गई है वो कौन सी है, अकॉर्डिंग टू मेमोरी क्लासिफिकेशन होगा कि timer के अंदर जो मेमोरी दी गई है वो कौन सी दी गई है। तो इसके हिसाब से अकॉर्डिंग टू मेमोरी दो तरीके के timer होते हैं, एक होता है रिटेंटिव timer और दूसरे होते हैं नॉन रिटेंटिव timer. एक होता है रिटेंटिव और दूसरे होते हैं Non retentive timer simple सी चीज़ है। रिटेंटिव timer वो होते हैं जिनके पास जो मेमोरी रहती है वो रिटेंटिव टाइप रहती है। मतलब कि आपका एक timer है, आपकी PLC के अंदर timer चल रहा है और आपका पावर कट हो गया, आपकी PLC की पावर बंद होगी, तो रिटेंटिव क्या करेगा, मान लीजिए रिटेंटिव टाइम आप एक बार आपने लगा रखा था 10 सेकेंड टाइम डिले आपने डाल रखा था और ये timer चल रहा था, और जैसे ही 8 सेकेंड पे इसका डिले पहुंचा, पावर क्या होगी, ऑफ होगी। पावर क्या होगी, ऑफ होगी आपकी, या PLC आपकी बंद होगी, आपकी PLC बंद होगी या पावर आपकी ऑफ होगी। ये कहाँ पे पहुंचा था, 8 सेकंड पे पहुंचा था। टाइम डिले कितना डला हुआ था, 10 सेकंड डला हुआ था। तो जैसे ही नेक्स्ट टाइम पावर आएगी, जैसे ही अगले उसमें पावर आएगी, आपकी पावर ऑन होगी, ये timer कहाँ से स्टार्ट होगा, 8 सेकंड से स्टार्ट होगा। ये कहाँ चलेगा, 9 सेकंड चलेगा और फिर 10 पे पहुंच जाएगा। समझ रहे हो बात? तो ये क्या कर लेगा, जो इसकी पावर प्रीवियस वैल्यू होगी उसको स्टोर कर लेगा, जैसे ही पावर कट होगा। इसको बोलते हैं रिटेंटिव, कि इनके पास जो मेमोरी होती है वो रिटेंटिव टाइप मेमोरी रहती है, वो वैल्यू को स्टोर कर लेता है अपनी मेमोरी के अंदर। ये होता है रिटेंटिव। नॉन रिटेंटिव के अंदर क्या होगा, मान लीजिए आपका सेम timer था 10 सेकेंड का और 8 सेकंड पे आपकी पावर चलेगी, 8 सेकंड पे क्या होगा आपका पावर ऑफ होगी, 8 सेकंड पे पावर ऑफ होगी। तो जैसे ही आपकी दोबारा पावर आएगी, ये किससे चलेगा, ये 0 से स्टार्ट होगा, 0 1 सेकंड से ऐसे ऐसे चल के फिर 10 सेकंड पे जाएगा। ये किससे चलेगा, 8 से चलेगा अगर 8 पे कट हुई होगी, 7 से चलेगा अगर 7 पे कट हुई होगी, 5 सेकंड पे कट होगी तो 5 से चलेगा, 2 सेकंड पे कट होगी तो 2 से चलेगा। रिटेंटिव टाइप मतलब सीधा सीधा है भाई, स्टोर कर लेता है वैल्यू को, पावर जैसे ही जाएगी उस वैल्यू को स्टोर कर लेगा, जैसे ही पावर आएगी वहीं से चलेगा। नॉन रिटेंटिव के अंदर स्टोरेज का कोई पर्पस ऑप्शन नहीं होता, पावर गई तो जीरो से ही स्टार्ट होगा। तो ये होता है रिटेंटिव और नॉन रिटेंटिव। सिंपल सा है, रिटेंटिव याद रखता है, ऐसे ही समझ सकते हो, रिटेंटिव रखता है याद, चाहे पावर भी चली जाए ये याद रखता है कि लास्ट वैल्यू क्या थी, ठीक है, रिमेंबर रखता है। और नॉन रिटेंटिव के अंदर ऐसा कोई फंक्शन नहीं होता, ये जीरो से ही स्टार्ट होगा। ये तो था वर्किंग के अकॉर्डिंग और मेमोरी के अकॉर्डिंग की किस टाइप की दी गई है। अगला होता है कि आपका कितने एमएस का timer है। आपका जो timer का क्लासिफिकेशन होता है वो किसके अकॉर्डिंग होता है, मिली सेकेंड के अकॉर्डिंग टू मिली सेकेंड होता है timer का क्लासिफिकेशन कि कितने एमएस का आपका timer है, कि कितने एमएस का आपका जो timer है वो लगाया गया है PLC के अंदर। जैसे अभी अभी आपको मैंने बताया था कि मैनुअल में आपको मिलेगा 100 एमएस का, 10 एमएस का, 1 एमएस का, अलग अलग timer मिलेंगे। तो PLC के अंदर अकॉर्डिंग टू जो टाइम डिले का रहता है फंक्शन, मिली सेकेंड का एमएस का फंक्शन रहता है, उसके अकॉर्डिंग 3 टाइप्स के timer होते हैं। एक होता है 100 एमएस का timer, एक होता है 10 एमएस का timer और एक होता है 1 एमएस का timer. ये बहुत ज़रूरी चीज़ होती है जब हम अपना टाइम डिले कैलकुलेट करते हैं PLC के अंदर timer को यूज़ करते हैं। तो 100 एमएस का timer, 10 एमएस का timer और 1 एमएस का timer. ये एमएस क्या है, एमएस है मिली सेकेंड। एमएस क्या है, मिली सेकेंड। एक सेकंड के अंदर के, के, एक सेकंड के अंदर कितने मिली सेकेंड होते हैं, 1000 मिली सेकेंड होते हैं। एक second is equal to 1000 MS.
एक हज़ार मिली सेकेंड होते हैं एक सेकंड के अंदर। ये इसी मिली सेकेंड की बात कर रहा है, एम एस इसी को बोल रहा है। तो इसका क्या मतलब है, अब इसको समझ लेते हैं। यहाँ पे जो ये एम एस डिसाइड करता है, ये टाइम डिले को डिसाइड करता है कि कितना आपको टाइम डिले सेट करना है और कितने एम एस का timer है, तो आपको के की वैल्यू कितनी सेट करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल 100 एम एस के जो timer होते हैं वो कैसे काम करते हैं, ये टाइम ये काम करते हैं, ये 100 का एक स्टेप लेते हैं। एक एम एस जो 100 एम एस का timer है ये क्या लेता है, ये 100 का स्टेप लेता है। फिर ये कहाँ जाएगा, अगला 200 का स्टेप लेगा। स्टेप मतलब कदम, कदम से बात कर सकते हैं। मान लीजिए अभी मैं हूँ, मेरी हाइट पाँच फुट पाँच इंच है, तो मैं मेरा जो स्टेप है, मेरा जो चलने का स्टेप होगा वो एक फिक्स होगा। मान लीजिए मैं दो फीट का एक स्टेप ले लेता हूँ, और अब जिस बंदे की छः फीट हाइट है तो उसका जो चलने का स्टेप होगा, जब वो चलेगा तो वो मेरे से ज़्यादा ले सकता है, वो तीन फीट का भी ले सकता है, साढ़े तीन फीट का ले रहा है। तो अब जब चलने की स्पीड होगी वो दोनों की अलग-अलग होगी अगर सेम स्टेप रहेंगे। मान लीजिए मैं पाँच फीट का हूँ, मैं दस स्टेप चलता हूँ, मेरा एक स्टेप दो फीट का है तो मैं कितना चला, बीस फीट चला। अब मान लीजिए एक बंदा छः फीट का है और वो बंदा तीन तीन फीट का एक स्टेप लेता है, मतलब तीन फीट का एक स्टेप लेता है वो ऐसे, और वो अगर बीस स्टेप चलता है तो वो कितना चल गया, साठ फीट चल गया। अगर मैं बीस स्टेप लेता हूँ तो मैं कितना चलूँगा, चालीस फीट चलूँगा, वो कितना चल जाएगा, साठ फीट चल जाएगा, मतलब बीस फीट मेरे से ज़्यादा। तो इस तरीके से ये क्या रहता है, जो ये एम एस का सिस्टम रहता है ये स्टेप में रहता है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ हंड्रेड एम एस का timer है, ये कितने स्टेप चलेगा एक बार में, हंड्रेड मिली सेकेंड के स्टेप पे चलेगा। ये ये जाएगा पहले हंड्रेड पे, फिर जाएगा टू हंड्रेड पे, उसके बाद जाएगा थ्री हंड्रेड पे, उसके बाद जाएगा फोर हंड्रेड पे, उसके बाद जाएगा फाइव हंड्रेड पे। इस तरीके से हंड्रेड के स्टेप बढ़ता बढ़ता ये कहाँ पे जाएगा, एक हज़ार पे जाएगा। तो इसको एक हज़ार पे जाने के लिए कितने स्टेप चलने पड़ेंगे, इसको एक हज़ार पे जाने के लिए कितने स्टेप चलने पड़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और यहाँ तक जाने के लिए कितने चलने पड़ेंगे, दस स्टेप चलने पड़ेंगे। इसको कितने स्टेप चलने पड़ेंगे, दस स्टेप चलने पड़ेंगे। तो ये जो दस स्टेप हैं ये कब पहुंचेगा, दस स्टेप चल के कहाँ पहुंचेगा, ये हंड्रेड एक हज़ार मिली सेकंड पहुंचेगा। ये दस स्टेप चल के कहाँ पहुंचेगा, एक हज़ार मिली सेकंड। एक हज़ार मिली सेकंड मतलब एक मिली सेकंड, एक हज़ार मिली सेकंड मतलब एक सेकंड। तो जब मैं हंड्रेड एम एस के timer के अंदर ये जो स्टेप है ये के में लिखे जाते हैं, ये स्टेप कहाँ लिखे जाते हैं, के के पीछे लिखे जाते हैं। अगर मैं सेट कर देता हूँ के टेन, हंड्रेड एम एस के timer में मैं सेट कर देता हूं के टेन, तो इस के टेन का मतलब होता है कि ये जो timer है, ये जो हंड्रेड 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 के हैं, ये कितने स्टेप चलेगा, दस स्टेप चलेगा। ये कितने स्टेप चलेगा, दस स्टेप चलेगा। और ये दस स्टेप चलने में कितने मिली सेकंड पे पहुंचेगा, एक बार में कितना चलता है, सौ मिली सेकंड चलता है, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच।
सौ, तो ये दस स्टेप चलने पे कहाँ पहुंचेगा, ये एक हज़ार मिली सेकेंड पे पहुंचेगा। एक हज़ार मिली सेकेंड मतलब एक सेकंड का टाइम डिले होगा। तो अगर आपका हंड्रेड एम एस का timer है, आपको एक सेकंड टाइम डिले सेट करना है, तो आप के की वैल्यू कितनी सेट करोगे, टेन सेट करोगे। अब देखिए टेन एम एस के timer के अंदर क्या होगा, मैं आपको टेन एम एस का बताता हूँ। टेन एम एस का एक बार में दस स्टेप चलेगा, ये चलेगा दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, इस तरीके से एक हज़ार पे इसको पहुंचना है। तो एक हज़ार पे पहुंचने के लिए कितने स्टेप लेगा ये, तो सौ स्टेप लेगा। अभी देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पचास पे पहुंचने के लिए पाँच लिए, तो एक हज़ार पे पहुंचने के लिए कितने लेगा, सौ स्टेप लेगा। अब 10 एम एस का जब timer चल रहा है तो उसको 1000 में पहुंचने के लिए कितने स्टेप चाहिए, 100 स्टेप चाहिए। तो आपका 10 एम एस का अगर timer है, आपको एक सेकंड टाइम डिले सेट करना है, तो आप के की वैल्यू कितनी सेट करोगे, 100 सेट करोगे। इस केस में, इस केस में कितनी सेट करोगे, 100 सेट करोगे। देखिए सेम timer है, टाइम डिले उतना ही आएगा, टाइम डिले एक सेकंड का ही आ रहा है, बस के की वैल्यू क्या हो जा रही है, चेंज हो जा रही है। एक में के की वैल्यू के टेन आ रही है, एक में के की वैल्यू हंड्रेड आ रही है। क्यों? क्योंकि ये स्टेप में चलता है। सौ हंड्रेड एम एस का है तो सौ स्टेप चलेगा एक बार में, टेन एम एस का है तो टेन स्टेप चलेगा, वन एम एस का है तो वन स्टेप, वन स्टेप चलेगा। अगर वन एम एस का है तो क्या करेगा, वन एम एस का timer चलेगा एक दो तीन चार, इस तरीके से एक एक स्टेप। एक हज़ार तक जाने के लिए इसको कितने स्टेप चलने पड़ेंगे, एक हज़ार स्टेप, स्टेप चलने पड़ेंगे इसको, क्योंकि एक बार में कितना चल रहा है, एक ही चल रहा है, एक दो तीन चार। तो इसको अगर एक सेकंड का टाइम डिले सेट करना है, के की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, एक हज़ार। के की वैल्यू कितनी होगी आपकी, एक हज़ार। वन एम एस के timer के अंदर कितनी हो जाएगी, एक हज़ार हो जाएगी। इसके अंदर कितनी होगी, के हंड्रेड होगी। इसके अंदर कितनी होगी, के टेन होगी। तो ये रहता है हमारा एम एस का फंडा। एम एस का मतलब होता है कि वो एक बार में कितने स्टेप चलता है। ये हंड्रेड एम एस के कितने हैं, टेन एम एस के कितने हैं, वन एम एस के कितने हैं, मैनुअल से डिटेल मिलेगी, मैंने आपको बता दिया, लिखा होगा कि टी ज़ीरो से लेके, ऐसे मैनुअल में लिखा होगा कि टी ज़ीरो से लेके टी फिफ्टी तक मेरे पास हंड्रेड एम एस के हैं, टी फिफ्टी फाइव फिफ्टी से लेके थ्री फिफ्टी फाइव तक टेन एम एस के हैं, थ्री फिफ्टी फाइव से लेके थ्री फिफ्टी सेवन तक वन एम एस के हैं। सबसे ज़्यादा PLC के अंदर timer रहते हैं हंड्रेड एम एस के, जो जीरो से आप देखोगे जीरो से लेके तीन सौ साढ़े तीन सौ तक एफ एक्स सीरीज में मोस्टली हंड्रेड एम एस के होते हैं। फिर उसके बाद कुछ पाँच दस timer रहते हैं टेन एम एस के, फिर दो चार पाँच timer रहते हैं उसके अंदर वन एम एस के। तो ये था सारा timer के बारे में ऑल अबाउट कि timer क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं, कैसे काम करते हैं। ब्रीफली एक बार फिर से कर देता हूँ। timer क्या होता है, एक डिवाइस होता है जो टाइम डिले क्रिएट करता है, ठीक है। PLC के अंदर टाइम डिले timer के द्वारा क्रिएट किया जाता है। क्लासिफिकेशन होता है अकॉर्डिंग टू वर्किंग, दो टाइप के होते हैं, ऑन डिले और off delay. On delay timer के कॉन्टैक्ट चेंज होते हैं after the time delay, Off delay timer के कॉन्टैक्ट चेंज होते हैं फॉर द टाइम डिले. उसके बाद अकॉर्डिंग टू मेमोरी क्लासिफिकेशन होता है, दो टाइप के होते हैं, रिटेंटिव और नॉन रिटेंटिव। रिटेंटिव वो होते हैं जो याद रखते हैं, जिनके पास मेमोरी स्टोरेज की कैपेसिटी होती है कि मैं लास्ट कितने पे बंद हुआ था वहीं से चलेगा। नॉन रिटेंटिव के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता, पावर बंद हुई तो वो फिर से जीरो से स्टार्ट होंगे। उसके बाद होते हैं अकॉर्डिंग टू एम एस तीन टाइप के, hundred M S, ten M S और one M S. Hundred M S का timer एक बार में हंड्रेड स्टेप चलता है, टेन एम एस का timer एक बार में टेन स्टेप चलता है, वन एम एस का timer एक बार में वन स्टेप चलता है। तो ये था सारा timer के बारे में। I hope आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.